आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो।
Let's start with Rashi, okay. तो सबसे पहले जो राशि हमारी आती है मेष राशि। मेष राशि वाले लोगों को आप देखोगे फिरोशियस होते हैं, गो गेटर होते हैं।
इंग्लिश में?
मेष राशि को इंग्लिश में Aries बोलते हैं, ठीक है।
हम्म।
तो मेष या Aries है तो आप फिरोशियस हो, आप गो गेटर हो, आपको अगर किसी ने काम दे दिया तो आप करके रहोगे। इसीलिए आप यूजुअली देखोगे मेष राशि वाले लोगों को बहुत ज़्यादा दुनिया से फ़र्क नहीं पड़ता, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर है ना। मंगल इसका रूलर होता है और मंगल वॉरियर है, सेनापति है, ठीक है, उसके दोनों हाथों में तलवार रहती है। तो आप इनसे अगर बकैती करोगे तो ये आपको पीट देंगे, ओके। मेष राशि वाला रिस्क टेकर है कि भाई ज़िंदगी में ना स्मूथ चलने मज़ा नहीं आता, रिस्क कहाँ है वो बताओ। ये एक लीडर भी है, इनहेरेंट क्वालिटी होती है इसकी लीडर की। तो मेष राशि ऐसी है। अब आपके चार्ट में जहां पर भी मेष राशि आपको दिखाई देगी, जैसे अभी आपके सिक्स्थ हाउस में मेष राशि है, ओके, और वहां पर वीनस बैठा हुआ है, ठीक है, तो आप सिक्स्थ हाउस की चीज़ों को लेकर फिरोशियस हो जाओगे, वहां पर रिस्क लोगे। जैसे सिक्स्थ हाउस is सेवा, ठीक है, जब सेवा की बात आएगी तो आप सेवा करने के लिए रेडी हो, मैं लोगों की हेल्प करूंगा। सिक्स्थ हाउस is also, अब वहाँ वीनस बैठा है, वीनस क्या है? वीनस इज लव, ठीक है। तो अब जब प्यार की बात आएगी तो फिर वहाँ पे आप किसी की नहीं देखोगे, ठीक है। तो इस तरह से चार्ट्स को पढ़ा जाता है। राशियों में कौन से प्लेनेट बैठे हैं उनको कनेक्शन बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा अभी। तो ये Aries हो गए। अब Taurus को समझते हैं। Taurus को एक बुल से रिप्रेजेंट करते हैं, it is a bull. Bull का जो नेचर है कि वो जब तक लाल कपड़ा ना दिखाओ ना तब तक वो परेशान नहीं करता। तो ये स्टेबल है, अर्थ एलिमेंट की राशि है, बड़ी स्टेबल है, शांत है, लंबे समय तक काम कर सकते हैं। और अगर कोई काम वैल्यूएबल है बट उसमें बहुत ज़्यादा ऐसे डायनेमिक या वैरायटी नहीं, तो भी ये लोग उस काम को कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने लाल कपड़ा दिखा दिया इसे तो फिर ये ये फिर बुल है, ये आपको उठा के फेंकेगा ही फेंकेगा। यानी कि पीसफुल है, स्ट्रेट है, सिंपल है, स्मूथ है, लेकिन अगर आप इनको पोक कर रहे हो तो फिर इनसे ज़्यादा डेंजरस भी कोई नहीं है। तो दिस इज Taurus, ये इसका नेचर है। Taurus जो साइन होता है इसका रूलर वीनस होता है। सो इनहेरेंट इनकी क्वालिटी है कि मुझे ब्रांड्स पसंद है, मुझे अच्छे से रहना पसंद है, साफ सुथरी जगह पसंद है, because Venus is a god of luxury, तो इनको वो भी चीज़ें पसंद है। Taurus आप देखो कि यूजुअली बहुत सॉफ्ट स्पोकन होते हैं, क्योंकि वो भी एक लग्जरी है कि आप बड़े प्यार से और मीठे से बात कर रहे हो लोगों से, ओके। थर्ड जो हमारा साइन आएगा,
एक मिनट भाई, बेसिकली अगर खुद की राशि पहचाननी है तो अपने खुद के चार्ट में ये देखना है कि मून कहाँ बैठा है, मून के साथ नंबर कौन सा है।
करेक्ट,
एरी Aries वन है, Taurus टू है, Gemini थ्री।
वही आपकी राशि है। Gemini थ्री है, Cancer फोर है, Leo फाइव है, Virgo सिक्स है, Libra सेवन है, Scorpio एट है, Sagittarius नाइन है, Capricorn टेन है, Aquarius इलेवन है, Pisces ट्वेल्व है।
जी, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी चार्ट खोल के बैठे हुए हैं।
ओके,
नहीं बोलो।
So next comes to Gemini, ठीक है।
जी।
Gemini एक एयर एलिमेंट की राशि है, ठीक है। अब जिनकी वेस्टर्न में भी Gemini है और जैसे मैंने कहा ना दो राशियां हैं, तो आप रिलेट कर सकते हो कि दो, दो तरह के नेचर आप रिलेट कर सकते हो यहाँ पर। जैसे Gemini एयर एलिमेंट की राशि है, आप इनको पाओगे कि ये बड़े अट्रैक्टिव हैं, ठीक है, कि एयर एलिमेंट है, मीडिया का काम होता है, तो ये गो गेटर हैं कि मतलब आओ यार तुरंत दोस्त बन जाते हैं। ये वाली राशि, इसका प्लेनेट मरकुरी है, मरकुरी को कहा जाता है वाणी का देवता। तो बातों का काम, वाणी का काम इनको सूट करता है और ये बातों के धनी भी होते हैं। Gemini को अगर देखा जाए तो ये यूजुअली एक बिजनेस माइंडेड पर्सन ज़रूर होंगे, because Mercury is also a business person, ठीक है। जैसे बुद्ध को हम बोलते हैं बुद्ध, बुद्धि, बुद्धू और बिजनेस, ठीक है। तो ये, ये तीनों क्वालिटी इनके अंदर होती है। यूजुअली लोग सोच सकते हैं कि Gemini को कि ये तो बुद्धू है, but no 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 no, आप बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हो। Gemini बहुत बारीकियों को देखता है और बहुत जल्दी समझ जाता है कि इंसान कौन है, कैसा है, क्या करने वाला है। जिनका भी Gemini साइन होता है ना, they are very sharp observer, ठीक है, और बातों के तो धनी हैं ही ये। तो इस तरह से नंबर तीन हमारी राशि Gemini हो जाती है।
यहाँ मतलब अगर आपके वेस्टर्न चार्ट में आपकी साइन Gemini है तो भी ये सब चीज़ें अप्लाई होती है, या आप वैदिक?
हम्म, ये मैं कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा हूँ जर्नल में, ठीक है।
ओके,
सो अगर आपका मूनशाइन या सनशाइन कोई भी Gemini है, आप मेरी बातों से रिलेट करोगे और कमेंट करके बताओगे भी, ठीक है, कि आपने रिलेट किया मेरी बातों से, ओके।
जैसे मेरी सन साइन Gemini है।
<laughs>
<laughs> नहीं, बताइए। हाँ?
Now coming to the fourth Rashi, ये है Cancer.
हम्म।
इसे केकड़े से रिप्रेजेंट करते हैं और कहा जाता है केकड़ा अपना घर लेकर चलता है। सो, ये अपना घर लेकर चल रहा है से मतलब है कि ये जहाँ भी जाते हैं वहाँ पर ये अपना होमली इन्वायरमेंट लेकर जाते हैं। Cancer का जो मालिक होता है, जो रूलर होता है, वो मून होता है। तो ये इनहेरेंटली बड़े इमोशनल राशि है, बड़े दिल तोड़वाते हैं बेचारे प्यार में। दो तीन ब्रेकअप ना हो तब तक क्या है बात की Cancer आप, ठीक है। Cancer राशि जो है मूड स्विंग ज़रूर होंगे। पंद्रह, आप चंद्रमा को देखो, वो पंद्रह दिन घटेगा, पंद्रह दिन बढ़ेगा। तो इसी तरह से Cancer वालों का मूड होता है कि वो घटता बढ़ता रहता है, इसे हम मूड स्विंग्स कहते हैं, ठीक है। एंड मोमेंट पे मूड बदल जाना, baby I love you so much, अरे बेबी तुम कैसे हो, ऐसे हो, उम, तो ये है Cancer, ठीक है। बहुत प्यारे मिलेंगे आपको, बहुत चंचल मिलेंगे और चांद सा रोशन चेहरा तो बहुत खूबसूरत भी मिलेंगे आपको। तो ये Cancer का एक नेचर है कि वो मदर है, चंद्रमा को कहते हैं ना, चंद्रमा माँ है, ठीक है, queen of the all planets बोला जाता है। तो एक मदरली नेचर आपको इनके अंदर मिलेगा। अपना ख्याल रखें ना रखें, दुनिया का ख्याल इनको रखना है, ओके। तो ये Cancer राशि है। अब आगे बढ़ें, अब आती है हमारी फिफ्थ राशि which is Leo. Leo is ruled by sun, okay. तो जैसा सूर्य है वैसे आप हैं, लीडरशिप क्वालिटी, दहाड़ने वाली इच्छा, इच्छा रखते हैं और एक जगह खड़े हो जाएं तो चार लोगों को कैसे मैनेज करना है, Leo knows it all. Leo यहाँ पर आप देखोगे फायर एलिमेंट की राशि है, तो दूर से ही आपको बड़े एरोगेंट नजर आएंगे कि यार ये घमंडी आदमी है, इससे बात कैसे करें। लेकिन जब आप उनसे पास में मिलोगे, उनसे अच्छा यार नहीं, उनसे अच्छा दोस्त नहीं कोई, उनसे अच्छा लाइफ पार्टनर नहीं कोई।
Leo चाहता है कि देखो अगर तुम मेरे दुश्मन बनोगे ना तो मैं आज नहीं कल नहीं परसों नहीं तो मैं ढूंढूंगा, बदला जरूर लूंगा, रिवेंजफुल है। लेकिन अगर आप इनको, इनकी शरण को एक्सेप्ट कर लो कि भाई मेरी हेल्प कर दो, एक बार आप Leo को बोलो, हजार दुश्मन सामने हो, Leo वाला अकेले खड़ा हो जाता है। सो Leo एक फिरोशियस राशि है। अब शेर किसके सामने झुकता है? शेर हमेशा शेरनी के सामने झुक जाता है। तो Leo कभी हारेगा तो सिर्फ प्यार में हारेगा, उसके अलावा Leo को हराना इज़ वेरी डिफिकल्ट। कई बार लोग Leo को कहते हैं कि अरे भाई तुम बहुत ज़्यादा ना स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, इसको कभी इस चीज़ का मलाल नहीं रहता कि मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ। इसे लगता है ये मेरी क्वालिटी है कि मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, मैं लीडर हूँ, मैं इन्फ्लुएंस कर देता हूँ लोगों को, और ये सच में Leo की क्वालिटी होती है। ये बिजनेसमैन अच्छे बनते हैं, ये सीईओ अच्छे बनते हैं, ये इन्फ्लुएंसर अच्छे बनते हैं, जहाँ पर भी फायर एलिमेंट की ज़रूरत है they do it all good. तो ये पाँच नंबर की राशि रूल्ड बाय सन Leo. छः नंबर पे आते हैं Virgo. Virgo कन्या राशि, इसको फिर से मरकुरी ही रूल करता है। Virgo मरकुरी का वो एस्पेक्ट है जो भोगने की चाहत रखता है। इन्हें समाज में, दुनिया में जितने भी भोग विलासता की चीज़ें हैं, जैसे हो गया, Virgo लव्स सेक्सुअल थिंग्स, उनको बहुत अच्छा लगता है और अपने पार्टनर में कुछ ढूंढे ना ढूंढे, आ गुड सेक्स ज़रूर ढूंढते हैं। Virgo इज़ ऑल्सो वेरी चंचल, ठीक है, उसे एक जगह बैठा नहीं जाता, बहुत चुलबुले से नेचर के हैं, बहुत चंचल नेचर के हैं। Virgo ऑल्सो मरकुरी का वो हिस्सा है Virgo जो कि बिजनेस माइंड रखता है और जो कि अपने दिमाग में सबकी चिंता कर रहा है और साथ ही साथ अपने आप को भी ग्रो कर रहा है। Virgo को कभी दुख नहीं होता कोई आगे ग्रो कर जाता है, बाकी राशियों को हो सकता है, पर Virgo की ये क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है। ओके, तो ये Virgo हो गई नंबर छः की राशि। अब नंबर सेवन Libra पे आते हैं। Libra, Libra ये बैलेंसर है। इसमें कहते हैं एक अंधा कानून वाले एक लेडी है जिसकी आंखों पे पट्टी बंधी है और तराजू हाथ में है। अब लोग समझते हैं कानून अंधा है, बट नहीं, Libra कभी भी बाइफरकेट नहीं करता, ये अमीर है, ये गरीब है, ये काला है, ये मोटा है, ये छोटा है, ये पतला है। तो Libra वाले कभी भी किसी को तोलते नहीं हैं, उन वो अंधे हैं, यानी कि वो किसी की बुराइयां भी नहीं देख रहे, किसी की अच्छाइयाँ भी नहीं देख रहे। जैसे आप मेरे साथ हो मैं वैसा ही आपको दूंगा। Libra का जो मेन सूत्र होता है लाइफ का, वो चीज़ों को बैलेंस करके चलना होता है कि भाई पैसा ठीक है, रिश्ते भी ज़रूरी है, और रिश्ते पैसे दोनों है तो हेल्थ भी ज़रूरी है, और ये सब कुछ मिल गया तो I need spirituality also, मुझे स्पिरिचुअल होना भी ज़रूरी है। Libra का ये मोटिव रहता है। अब Libra भी वीनस से रूल होती है, that is why they love luxury. अब जो भी वीनस का पास आएगा वो लग्जरी लेकर जाएगा। तो आप Libra वालों को देखोगे अच्छी चीज़ों का शौक, महंगी चीज़ों का शौक, ब्रांडेड चीज़ों का शौक, कुल मिला के भले पैसे ना भी हो Libra के पास तो भी ये आपको टिप टॉप और ग्रूम नजर आएगा। तो ये Libra हो गई हमारी। नाउ एट्थ राशि आते हैं Scorpio. Scorpio तारामंडल में जो तारे होते हैं वो Scorpio जैसा लगते हैं, इसलिए इसको Scorpio बोलते हैं, हिंदी में इसे वृश्चिक बोलते हैं।
ये बिच्छू है। बिच्छू आमतौर पे अपनी फैमिली के साथ खेलता रहता है, किसी को परेशान नहीं करता, लेकिन जब आप बिच्छू को परेशान करते हो तो उसके बाद डंक भी है। तो वृश्चिक राशि वाले ढीठ हैं। अगर आपने इनको पोक कर दिया, आपने इनको परेशान कर दिया तो डंक मारेंगे। वृश्चिक राशि वाला चीज़ें भूलता नहीं है जल्दी। अगर आपने इनको बचपन में कुछ परेशानी दी थी ना तो बुढ़ापे तक याद रखेंगे, ये अपनी की हुई भूलते नहीं हैं। बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करने से डरते हैं, विश्वास करने से डरते हैं, क्योंकि दो चार कांड इनके साथ हो चुके होते हैं। वृश्चिक राशि वाले बड़े लॉयल मिलेंगे आपको। इन्होंने अगर अपनी लॉयल्टी आपके साथ दे दी तो दे दी, फिर चाहे वो प्यार में हो चाहे वो काम में हो, लॉयल्टी है तो है। Now the ninth Rashi is Sagittarius, धनु राशि। ये फिर से फायर एलिमेंट की राशि है और ये इसके आप नेचर देखोगे Aries और Leo जैसे ही हैं। फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, बहुत कॉन्फिडेंट हैं। ये Sagittarius जुपिटर रूल करता है, तो जुपिटर जब रूल करता है तो ज्ञान वहाँ पे आ ही जाएगा, नॉलेज वहाँ पे आ ही जाएगा। तो Sagittarius is a knowledgeable राशि। इनको एक जगह नहीं पचास जगह से ज्ञान बटोरने की चाहत रहती है और उस ज्ञान को किस तरह से यूज करें to make money, to monetize it, ताकि पैसे मिल सके, ताकि लोगों की हेल्प हो सके। ये Sagittarius की कोर फिलोसफी है। Now moving to the tenth Rashi which is Capricorn. अगर आप Capricorn को देखोगे तो ये आ, मकर राशि इसको हिंदी में बोलते हैं। और Capricorn आपको ऐसे मिलेंगे ना कि बहुत टाइम लेते हैं दोस्त बनाने में, बहुत टाइम लेते हैं रिलेशनशिप आने में। स्लो मूविंग लोग हैं, बट अपने डिसीजन रिलेशनशिप वाइज गलत नहीं करना चाहते और करते भी नहीं यूजुअली। आपको सबसे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी Capricorn को पटाने में, ठीक है, क्योंकि वो जल्दी भाव नहीं देगा और ऐसे चुटकियों में समझ जाता है कि आप फेक कर रहे हो। फेक मैनिपुलेटर लोगों से Capricorn बहुत दूर रहता है क्योंकि उसे समझ में आ जाता है। Capricorn भी उन लोगों में से एक है जो धीरे धीरे स्टेबल करके धीरे धीरे काम करने में विश्वास रखता है। लंबी रेस का घोड़ा है Capricorn. Capricorn शनि की राशि है। शनि स्लो मूविंग प्लेनेट है, इसलिए ये स्लो स्लो चलते हैं, but they are very good by nature. Usually जो Capricorn की फीमेल्स होती हैं, आप इनको देखोगे ना कि आप इनसे अगर कुछ उल्टी सीधी बातें कर रहे हो, आप मजाक में भी सेक्सुअल बातें कर रहे हो, सेक्स जोक मार रहे हो, तुरंत आपसे दूर हट जाएंगे, आपको उनके फेस पे नजर आ जाएगा। तो Capricorn is one of the most powerful राशि, शनि की पहली राशि है ये। शनि की दूसरी राशि आती है इलेवन नंबर साइन Aquarius, यानी कि कुंभ राशि। कुंभ राशि ये फेस शिफ्टर है। कौन सी ऐसी राशि नहीं है जिसका गुण कुंभ राशि में आपको नहीं मिलेगा। इसे ज्योतिष की भी राशि बोली जाती है। कुंभ राशि वाले फिलॉसफी बड़ी पसंद करते हैं और फिलॉसफी झाड़ने का भी बहुत शौक होता है। जब बात होती है ना कि कौन सी राशि वाले लोग सबसे ज़्यादा खुश रहते हैं, तो Aquarius नंबर वन पे आता है, क्योंकि ये डिटैच बहुत जल्दी हो जाते हैं, इन्हें चीज़ें छोड़ना बहुत जल्दी से आता है और डिटैचमेंट तो सबसे बड़ा पावर है अगर आपके पास ये है। कुंभ राशि वालों को ज्योतिष में इनहेरेंट शौक होता है। आपके कई सारे व्यूअर कुंभ राशि के हैं जो इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं, वो कमेंट में बता देंगे आपको। कुंभ राशि क्योंकि ये सैटर्न से रूल होती है और क्योंकि कुंभ राशि आपको मिल जाएगी कि एक जगह से नहीं, हर जगह से नॉलेज लेनी है, ज्ञान लेना है। और ये एयर एलिमेंट भी हैं, ये फायर एलिमेंट भी हैं, ये वाटर एलिमेंट भी हैं, ये सब कुछ है ये। तो कुंभ राशि को मुझे लगता है कि बड़े टाइम से बनाया गया है, सोच समझ के बनाया गया है। ओके, कुंभ राशि वालों के अंदर जो सबसे बड़ी खास बात देखी जाती है ना, नशा होता है। अब वो नशा किसी भी चीज़ का हो सकता है, एक गलती को बार बार दोहराने का नशा भी हो सकता है, दूसरों की मदद करने का भी नशा हो सकता है, किसी चीज़ को बार बार एक ही ढंग से करने का नशा हो सकता है। ओके, तो जब जैसे आपका चार्ट हम देख रहे हैं, यहाँ पे सैटर्न आपका कुंभ राशि में बैठा है, तो हम इस चार्ट में कहेंगे कि शनि अपनी खुद की राशि में बैठा है, वो उसका खुद का घर है। हम सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल कहाँ फील करते हैं? अपने खुद के घर में। तो यहाँ पे शनि आपके खुद के घर में बड़े आराम से बैठा है, चिल कर रहा है वो, तो इस शनि को हम अच्छा मान सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो अपने घर में है। अब शनि का दुश्मन होता है सूर्य, ज्योतिष के हिसाब से है तो वो पिता पुत्र। इसकी एक अच्छी स्टोरी है कि हुआ क्या था कि जो सूर्य थे वो, वो ऐसे राजा टाइप के थे, किंग ऑफ ऑल प्लैनेट्स, तो घूम रहे थे, उन्हें एक लेडी दिखती है, उसका नाम था छाया। तो छाया से वो कहते हैं कि पसंद आ रही हो आप हमें, ठीक है। तो छाया कहती है अरे आप तो देवता हैं, तो कहते कोई बात नहीं। तो उनका एक काइंड ऑफ अफेयर होता है, उस अफेयर से जो बॉर्न होता है वो शनि है। ओके, एंड शनि बॉर्न होते ही, क्योंकि वो छाया के पुत्र हैं, तो वो बहुत डार्क कॉम्प्लेक्स के थे, वो काले दिखाई देते थे। और सूर्य ने कहा अरे मैं तो राजा, मैं ओजस्वी, मेरा तेज इतना है, मैं तो कितना खूबसूरत हूँ, और मेरा, मेरा पुत्र काला कैसे हो सकता है? तो उन्होंने वहां पे डिसोन कर दिया अपने सन को। और जब शनि बड़े होते हैं, उनको सारी कहानी पता होती है, वो न्याय के देवता बनते हैं, तो वो सूर्य के पास वापस जाते हैं, कहते पिताजी मुझे न्याय चाहिए, मुझे एक पुत्र का दर्जा चाहिए और मेरी माता के लिए एक रानी का दर्जा चाहिए। सूर्य मना कर देते हैं। तब से शनि और सूर्य की दुश्मनी है, फूटी आंख नहीं सुहाते एक दूसरे को। अब यहाँ पे हमको एक Astrology का कॉन्सेप्ट मिलता है कि शनि और सूर्य साथ बैठ जाएंगे तो क्या होगा? लड़ाई होगी, उस हाउस में लड़ाई होगी, उस हाउस की चीज़ें गड़बड़ हो सकती हैं।
जैसे अगर शादी के हाउस में बैठ गया तो डिवोर्स।
करेक्ट, ठीक है, इस तरह से हम कर सकते हैं।
हम्म।
इवन यहाँ पर थोड़ा सा एक थोड़ा सा एडवांस कॉन्सेप्ट समझाना चाहूँगा कि शनि अगर सूर्य की राशि में भी बैठ गया, जैसे आप अपने दुश्मन के घर चले गए, आप क्या करोगे? उसका कैमरा तोड़ दोगे, उसकी टीवी तोड़ दोगे कि दुश्मन है मेरा, ठीक है। तो अगर सैटर्न आपका Leo में बैठा है तो भी वो परेशान करेगा, एंड सन आपका Aquarius या Capricorn में बैठा है तो भी परेशान करेगा। हम एक दूसरे के घर में बैठे हैं दुश्मन, तो हम परेशान करेंगे एक दूसरे को।
और हर किसी के चार्ट में एक पॉजिटिव प्लेसमेंट होती है और एक नेगेटिव प्लेसमेंट होती है।
There are lots of placement. आप वैसे कोई भी कुंडली बेकार नहीं होती, सारी कुंडलियों को देखने का तरीका है। आप किसी भी बेकार से बेकार कुंडली को अच्छा कर सकते हो और अच्छी से अच्छी कुंडली को खुद ही बेकार कर सकते हो।
कैसे?
जैसे कि एक कुंडली सौ प्रोमिसेस करती है आपको कि आपको अपनी लाइफ में ये सौ चीज़ों के प्रॉमिस मिलेंगे, बट कब मिलेंगे? अगर मैं कहूँ रणवीर जी की एक पर्सन है जिसकी बहुत बुरी सड़ी की साढ़े साती जब वो दो साल का है तब चल रही है और जब वो छब्बीस साल का है तब चल रही है, आपको किसके लिए बुरा लगेगा?
हम्म।
उस छब्बीस साल वाले का।
हम्म करेक्ट। क्यों? उसे करियर बनाना है, उसे जॉब लेनी है, बिजनेस सेट करना है, शादी करनी, लाइफ में सेटल होना, और शनि जी आके उसके सारे काम खराब कर रहे हैं। और दो साल बच्चा क्या होगा, लॉलीपॉप गिर जाएगी, पापा डोरेमोन नहीं देखने देंगे।
हम्म।
तो किस टाइम पे आपकी कौन सी दशा चली, किस टाइम पे आपको कौन सी साढ़े साती लगी, ये बहुत डिपेंड करता है कि आपका चार्ट खराब है या अच्छा है। मान लो आपके चार्ट में एक्सीडेंट लिखा है कि गाड़ी से ऐसा ठुकोगे कि कमर टूट जाएगी, पर ये होगा जब आप 120 साल के हो जाओगे, तब तक आप इस अर्थ पे ही नहीं रहोगे। तो वो प्रॉमिस कभी आपकी लाइफ में आप फेस ही नहीं कर पाओगे। तो क्या हुआ, इवेंट होना था बट आप मौजूद नहीं थे, वो दशा ही नहीं आई कभी आपकी, तो आप बच गए उस चीज़ से। आपके पर ऐसा कुंडली में दिख रहा है कि यार ये तो बहुत बड़ा बैंकक्रप्ट हो जाएगा, पर कब, जब चार साल का है, ठीक है, तो क्या होगा, पॉकेट मनी चोरी कर लेगा कोई। तो आपके इवेंट्स, आपके प्रोमिसेस तो बहुत सारे हैं, पर वो होंगे कब, ये डिसाइड करता है आपकी दशा क्या चल रही है। अगर आपको अच्छी दशाएं मिल गई, कई बार लोगों की चार्ट देखता हूँ, पूरी ज़िंदगी में अच्छी अच्छी दशाएं मिली हैं, बुरी दशा मिल रही है नब्बे साल के बाद, जब तक वो बचेंगे भी नहीं, तो वो चार्ट अच्छा हो गया। अच्छे चार्ट है, बहुत राज्य हो गए, बहुत धन मिलेगा, बहुत दौलत मिलेगी, पर जब एक सौ दस के हो जाओगे तब मिलेगी, क्या करोगे उस दौलत का। तो चार्ट अच्छे बुरे नहीं होते, दशा अच्छी बुरी हो सकती है। दशा पे भी हम अभी थोड़ा डिस्कस करेंगे फ्यूचर में। तो अभी हम Aquarius कर लिया था, हम Pisces पे आते हैं, लास्ट राशि है और ये गुरु की राशि है। Pisces वाले जो लोग होते हैं ना, ये भगवान भरोसे चलते हैं। गुरु जो है ना वो भरोसा है, जुपिटर जो है भरोसा, भगवान भरोसे क्यों? Pisces वालों का एक नेचर आप देखोगे कि वो एक काम बंद कर देंगे, दूसरा स्टार्ट कर देंगे, पता नहीं है भैया होगा कि नहीं होगा, पर वो आज जॉब छोड़ देंगे, पता नहीं है अगली जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो एक लीप ऑफ फेथ Pisces लेके चलता है। गुरु ज्ञान है, अज्ञान जो है वो अंधकार की तरफ ले जाता है और ज्ञान घोर अंधकार की तरफ ले जाता है। Pisces के साथ यही होता है। Pisces नॉलेज और ज्ञान बटोरता रहता है और उसे ऐसा एहसास होता रहता है कि मुझे कुछ आता ही नहीं है, क्योंकि आप जितने ज्ञानी हो आप उतने घोर अंधकार में हो। क्या आपको इतना छोटा महसूस होने लग जाता है कि इस दुनिया में सीखने के लिए क्या कुछ नहीं है और मुझे कुछ नहीं आता। Pisces वाले लोगों को आप देखोगे कि ना, उनके पास ज़्यादा ईगो नहीं है और ज़्यादा किसी की फिक्र भी नहीं करते कि तुम उनके कपड़ों के बारे में क्या सोच रहे हो, उनकी गर्लफ्रेंड के बारे में क्या सोच रहे हो, दे डोंट केयर. Pisces अपनी ही धुन में व्यस्त है, अपनी लड़ाइयों में ही व्यस्त है। Pisces जो भी है उनको ये चीज़ मान लेनी चाहिए कि कोई मदद करने कभी नहीं आएगा, कोई दोस्त नहीं आएगा, कोई रिश्तेदार नहीं आएगा, आप अपने पैरों पे हो, खुद ही गिरना है, खुद ही उठना है, खुद ही उड़ना है। This is Pisces. ये जुपिटर की लास्ट राशि है। ज्ञान घोर अंधकार की तरफ ले जाता है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।